नमस्कार मित्रो चैनल आप सभी लोग को खाट देख स्वागत करता हैं मित्रो जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं जब लोग चैल्लिकेर लीब, मैटकल लीब या मैटरनीटी लीब को अपलाई करते हैं तो उसके लिए हमें B.E.O.S.R.K.E.H.R.M.S. Code की आविश्यक्ता पढ़ती है सबसे पहले हम यह देखें कि आखिर हम उनके Code को किस प्रकार से ग्याद करेंगे और फिर आगे की प्रक्रिय हम यह समझेगे आखिरें रिपोर्टिंग उपिसर उनको किस प्रकार से बनाएंगे मित्रो जैसे हम मानो समदा की Portal पर पहुंसते हैं वैसी हम लोगों की इस प्रकार की इंटरफिस ओपन होके हमारी समने आ जाता है इसको हम जैसे ही स्क्रॉल डाउन करते हैं स्क्रॉल डाउन करने की पस्चात हमारी समने इस प्रकार की चार-पांच ओप्सन ओपन होके आ जाते हैं यहाँ पर हम लोगों को सबसे मैध पूर है वो है सर्च HRMS कोड इस वाली ओप्सन पर हमें टैप कर देना है जैसे ही हम लोग इस अप्सन पर टैप करते हैं वैसी हमारी सामने इस प्रकार की विंड़ो ओपन होके आ जाती है यहाँ पर हम लोगों को 4-5 ओप्सन मिल जाते हैं इन ओप्सन को हम किस प्रकार से फिल करेंगे उसको भी हम लोग देख लेते हैं फ़स्ट आप्सटन पर हमें basic education select करना है, second option पर हमें directory को basic select करना है third वाली option पर हमें यहाँ पर अपना district select करना है fourth वाली option पर हमें उस district के BSU office को में select करना है और सबसे last वाली option पर हमें block education officer को में select करना है, इसके बाद हम submit वाली बटन पर tap कर देंगे जैसे ही हम submit वाली बटन पर tap करेंगे, मित्रो आपके जनपद में जितने भी block education officer कारे रथ होंगे, उन सभी का detail यहाँ पर प्रती एक रूब में आपको scene हो जाएगा, उपर आपको उनका EHRMS code scene हो जाएगा, यहाँ पर उनका नाम भी scene हो जाएगा, और जिनका भी आपको use करन है, उनका आप EHRMS code note down कर सकते हैं, मित्रो यहाँ से हम लोगों ने अपने block education officer सरका, जो EHRMS code था, वो हम लोगों ने ग्याद कर लिया, अब हम लोग यह देखने वाले रमोंको reporting officer किस प्रिकार से बनाएंगे, तो सबसे पहले हम लोग पोटल से अपने आपको login कर लेते हैं, login open करने की पस्चात इस प्रिकार की interface हमारी सामने open के आ जाता है, अब हम लोगों को यहाँ पर leave module वाली option पर जाना है, यहाँ पर my leave वाली option पर जाना है, फिर हम लोगों को apply leave वाली option पर tap कर देना है, यहाँ पर हम लोगों को सबसे first point में यहाँ पर reporting officer मिल जाते हैं, यहाँ प करेंगे इस प्रकार की window हमारे सामने open होके आ जाएगी यानि आपकी ID पर जो भी रिपोर्टिंग ऑफिसर पहले उपलब दोंगे उनका डेटेल आपको यहाँ पर सीन करा देता है यहाँ पर रिपोर्टिंग ऑफिसर जो चेंज करना है वो आपको लीब के लिए चेंज करना ह है fix by e-code यदि आपको उनका e-code मालूम है तो आप e-code के माद्यमस उनको तुरंती चेंज कर सकते हैं सबसे पहले हम लोगों को उनका e-code मालूम है तो हम लोगों को उनका e-code इस वाली option पर हमें यहाँ पर हम लोगों को उनका e-code फिल कर देना है और हम लोग view वाली option पर जै HRMS code मालुम नहीं है, तब किस प्रकार से हम लोग करेंगे, यहां भी देख लेते हैं, जब लोगोंने fix by search option को उपट क्लिक किया, तब इस प्रकार की window हमारी सामने open okay आ जाती है, और इस प्रकार की options हमारी सामने scene होने लगते हैं, यहां पर options को हम लोग किस प्रकार से fill करेंगे वो भी हम लोग देख लेते हैं, service में leave होना चाहिए, तो option में directorate of basic education हो जाएगा, इस वाली option में हम लोग district को select कर लेंगे, इस वाली office label में हम लोगों को यहां पर ध्यान रखना है, office label में हम लोगों district के BSA office को select करना है, और यहां पर आपको देखने को मिल जाता है, आपको block education officer करके select करना है, तुरंती यहां पर reporting officer, एक scroll down करके आपको उस office में जितने भी लोग कारेरत होंगे, उन सभी का detail आपको scene होने लगेगा, फिर आप वहां से अपने जो भी आपके वरतमान BEO sir होंगे, उनका नाम आपको वहां से scene होने लगेगा, और उनके उपर आप tap कर दे करेंगे, उमीद करता हूं मित्रों आप सभी लोगों के यह परकरिया बहुत ही आसानी से समझ मागी होगी, और भी informative वीडियोच पाने के लिए हमसे जुड़े रहे है, thanks for watching, मिलते हैं अगले next वीडियो में